Hello guys, welcome back to my channel edugraber और आप सबका स्वागत है फिर से हमारी एक नई शानदार वीडियो में। सो, जैसे कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख ही सकते हो कि आज की वीडियो हमारी किस बारे में। सो, आज की हमारी वीडियो का मुद्दा है सेकंड कट ऑफ लिस्ट। जैसे कि जब फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट आई थी वो भी मैं आपको वीडियो के थ्रू बता चुकी हूँ, और सारी कट ऑफ लिस्ट रिलीज़ होने से पहले जो ड्यू ने ऑफिशियल एक तरीके से शेड्यूल निकाला था कि किस दिन कौन सी कौन सी कट ऑफ आएगी, कब तक एडमिशन चलेगा, कब आप फ़ी पेमेंट कर सकते हो, वो पूरा का पूरा शेड्यूल भी जो है मैंने आपको अच्छे से पूरा एक्सप्लेन किया था। तो ये डेट उसमें थी कि नाइन अक्टूबर को जो है आपकी सेकंड लिस्ट आएगी। कल मुझे थोड़ा टाइम नहीं मिल पाया था तो इसलिए ये वीडियो मैं आज बना रही हूँ, ठीक है। सो आज है हमारी सेकंड कट ऑफ के बारे में। फर्स्ट कट ऑफ जब निकली थी उसके रिलेटेड मैंने आपको बहुत सारी जो आपकी क्वेरीज थी वो ऑलरेडी क्लियर कर दी थी कि कैसे आपको सब्जेक्ट कैलकुलेशन करना है, कैसे आपको कट ऑफ देखना है, कहाँ पे आपको कट ऑफ मिलेगी कॉलेज वाइज अगर आप किसी पर्टिकुलर कॉलेज के लिए ढूंढ रहे हो, और किस तरीके से आपको होलिस्टिक कट ऑफ मिलेगी वो भी मैंने आपको दिखाया था। तो सारी की सारी चीज़ें सेम रहने वाली हैं सेकंड कट ऑफ में भी, बस डिफरेंस होगा तो मार्क्स का होगा, because second cut off हमेशा हाईएस्ट होती है और हमने देखा था कि कई सारे सब्जेक्ट्स के तो हंड्रेड परसेंट भी चला गया था। सो, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो मैं प्लीज़ आपसे बीच में छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और आगे जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लेना, ताकि आपको सारी आने वाली इतनी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो होंगी उनकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए और आप कोई भी वीडियो को मिस ना कर पाओ, ठीक है। Because ऐसे ही जो है डिफरेंट डिफरेंट अपडेट्स हम डिफरेंट यूनिवर्सिटी के लेते आते रहते हैं, और जो भी एस्पिरेंट्स हैं नेक्स्ट ईयर के लिए उनके लिए मैं इस बार कोशिश करूँगी कि मैं पूरा अच्छे से एक एक टॉपिक को जो है आप लोग के लिए लेकर आ सकूँ, लाइक I P T के ऑल थिंकर, डब्ल्यू पी टी के ऑल थिंकर, और वो ना सिर्फ जो भी एम ए के एस्पिरेंट्स हैं उनको हेल्प करेगा, जो भी लोग you ji C net के लिए प्रिपेयर करने वाले हैं, यू पी एस सी के लिए प्रिपेयर करने वाले हैं, किसी अदर एग्जाम के लिए प्रिपेयर करने वाले हैं, तो उन सबको भी हेल्प करेगा। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो, आज के वीडियो में आपको ये बताऊंगी कि आपको एडमिशन कैसे लेना है, because काफ़ी सारे बच्चों को ये कन्फ्यूज़न थी कि अगर हमने once you have done with your name checking in the cut off list, okay, आपने अपना नाम जो है चेक कर लिया है कि आपका है या नहीं है, जिस भी तरीके से है, ठीक है, वो अपने पूरा कन्फर्मेशन आपके पास हो गया है, then आपको नेक्स्ट स्टेप क्या करना है वो बच्चों को नहीं समझ आ रहा है, तो वही मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी, ठीक है। So let's start. So so, अब अब हम आ गए हैं ड्यू की ऑफिशियल वेबसाइट पे। आपने स्क्रीन पर देख सकते हो कि मैंने ड्यू की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर रखा है। ये मैं यहाँ पे आपको इसलिए कह रही हूँ ताकि आप लोग को जो है pdf कहाँ से मिलेगा वो पता चल जाए, ठीक है। Because कई सारे बच्चों को फिर डाउट होता है कि आपने कहाँ से ये जो है pdf डाउनलोड किया, हमें नहीं मिल रहा है, तो उनको जो है ऑथेंटिसिटी पे जो है थोड़ा सा डाउट होने लगता है। तो इसलिए जो मैंने आपको अच्छे से दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि आप मैंने जो pdf लिया है वो कहाँ से लिया है, ठीक है। ड्यू की ऑफिशियल वेबसाइट पर जो यू जी का एडमिशन पोर्टल है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का, आपको वहाँ पर जाना है। जैसे कि आप ऊपर देख भी सकते हैं, यहाँ पे लिखा है admission dot U O D dot A C dot in. Okay, जब आप इसको नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट नोटिस में जो है आपको यहाँ पे साफ साफ तौर पे जो है सेकंड कट ऑफ लिस्ट साफ नज़र सामने नज़र आ जाएगी। उससे पहले जो है जो शेड्यूल का जो नोटिस है वो मैं आपको पूरा पूरा अच्छे से दिखा चुकी हूँ, और जो ड्यूएट के भी आंसर किया उस पर भी ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा है कि आपको कैसे जो है आंसर की चेक करनी है, कैसे आपको क्वेश्चंस को चैलेंज करना है, कितना आपको पे करना पड़ेगा, किस तरीके से आपको आपके चैनल का चैलेंज का रिस्पॉन्स मिलेगा अगर आप किसी रॉन्ग आंसर को चैलेंज करते हो, तो वो सारा प्रोसीजर जो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया है। तो अगर आपने नहीं देखी तो जाके ज़रूर वॉच करना अगर आपने कोई भी एंट्रेंस दिया है डी यू का तो, because उसी सेम तरीके से जो है पी जी की भी जब अभी आंसर की आएगी तो उसको कैसे चैलेंज करोगे, सेम प्रोसीजर रहने वाला है। Okay, so let's move on to our cut off list. So here it is. जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो कि यहाँ पे जो मैंने कट ऑफ लिस्ट खोली हुई है वो है आर्ट्स और कॉमर्स की जो सेकंड कट ऑफ लिस्ट है। डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज़ की जो है अलग अलग तरीके से कट ऑफ लिस्ट निकाली गई है। बी ए प्रोग्राम के लिए अलग से है, तो अगर आप लोग को उसका pdf भी चाहिए तो मैं आपको टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगी। अगर आपने हमें अभी तक टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किया है तो आपको ज्वाइनिंग का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पे ऑलरेडी मेरे साथ पहले से कई सारे बच्चे जुड़े हुए हैं जिनके मैं डाउट्स जो है लेती रहती हूँ टाइम टू टाइम, और जो है जितने भी करंट अफेयर्स होते रहते हैं वो वहाँ पे पोस्ट करती रहती हूँ। Because आप कोई भी एग्ज़ाम दोगे अब आगे जाके, चाहे कोई आप एंट्रेंस एग्ज़ाम देने वाले हो किसी चीज़ का, कोई यू पी एस सी एग्ज़ाम देने वाले हो, कोई गवर्नमेंट एग्ज़ाम देने वाले हो, कोई टीचिंग एग्ज़ाम देने वाले हो, उन सब में जो है करंट अफेयर्स एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करते हैं। तो मैं वहाँ पे करंट अफेयर्स भी अपलोड करती रहती हूँ और आपका जो भी जो है डाउट क्वेरी वो सब भी वहाँ पे लेती रहती हूँ। तो प्लीज़ हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना, और सारे वीडियो के जो भी मेरे pdf पीपीटी होंगे वो सब आपको टेलीग्राम पे ही मिल जाएंगे, ठीक है। सो let's start करते हैं अपनी आज की सेकंड कट ऑफ लिस्ट के साथ। सो, सबसे पहले देखते हैं कि आपको कट ऑफ लिस्ट कैसे देखनी है, because बहुत सारे बच्चों का जो है फर्स्ट कट ऑफ में नाम नहीं आया होगा, फर्स्ट कट ऑफ काफ़ी आई गई थी, ठीक है। बेसिकली uh, जो पॉलिटिकल साइंस था मेनली उसकी अच्छे कॉलेज में जो है हंड्रेड परसेंट गई थी। सो हंड्रेड परसेंट तो ऑल के लिए पॉसिबल नहीं है। सो, इसलिए जो है आपको सेकंड कट ऑफ में किस तरीके से नाम देखने वो मैं आपको सिखाने वाली हूँ। सबसे पहले आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे होगे यहाँ पे लिखा है साइड में नेम ऑफ कॉलेज, यानी कि इस वाले लाइन में, इस वाली रो में जो भी आएंगे वो सारे कॉलेजेस के नेम आएंगे। Then आपकी कैटेगरीज लिखी हैं। Then उसके बाद उस कॉलेज में जो भी कोर्स जो है ऑफर किया जाता है उसके सामने परसेंटेज लिखी होगी, ठीक है। अगर ब्लैंक छुड़ा हुआ है इसका मतलब कि ये वाला कॉलेज जो है आपका ये वाला पर्टिकुलर कोर्स को ऑफर नहीं करता है, इसलिए जो है वहाँ पे ब्लैंक छूटा हुआ है, ठीक है। सो बेसिकली जैसे कि यहाँ पे लिखा है आचार्य नरेंद्र देव कॉलेज, ठीक है, इसके सामने जो है B honours applied psychology, B honours Arabic, B honours Bengali, इस तरीके से जो है डिफरेंट डिफरेंट कोर्स के आगे ब्लैंक छूटा हुआ है। That means ये वाला जो कॉलेज है इन पर्टिकुलर कोर्स को जो है ऑफर नहीं करता है। तो आपको जो है टेंशन नहीं लेनी है कि किस तरीके की कट ऑफ है, आपको समझ नहीं आ रही है, आपको कहीं पे लिखा है कहीं पे नहीं लिखा है, ठीक है। ब्लैंक का मतलब ये है कि ये जो है पर्टिकुलर कोर्स को आपको ऑफर नहीं करते हैं। सो, आपको उन्हीं के आगे देखना है जिनके आगे जो है परसेंटेज लिखी हुई है, और जिनका क्लोज हो गया होगा उनके सामने जो है क्लोज लिखा होगा, यानी कि उनकी जो सीट्स हैं वो फुल या तो फुल हो गई होंगी, या फिर कुछ कॉलेजेस क्या करते हैं कि फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट के बाद अपनी एडमिशन को क्लोज दिखा देते हैं because इतने ज़्यादा ह्यूज डिमांड डिमांड में होते हैं वो। और then जो है लास्ट में जाके जब आ, कोई फिफ्थ या सिक्स कट ऑफ निकालनी होती है उस टाइम पे जाके कुछ सीट्स के लिए वो जो है दोबारा से लिस्ट निकाल देते हैं। और हाँ, ये सच में होता है, मैंने खुद देखा है। लास्ट ईयर मैं जब मैंने एडमिशन लिया था, सॉरी लास्ट ईयर नहीं, जब मैंने अपने टाइम पर एडमिशन लिया था उस टाइम पर जो है लिखा हुआ था स्टार्टिंग में वेंकी के जो है एडमिशन क्लोज हो गए थे, but after two three list उन्होंने I think so six list में जो है दोबारा से कुछ सीट्स के लिए उन्होंने फिर से लिस्ट खोल दी थी, ठीक है। सो जहाँ पे क्लोज लिखा होता है आप उन यूनिवर्सिटी की भी जो है, सॉरी उन कॉलेज के भी जो है कट ऑफ लिस्ट को चेक करते रहना जितनी भी आगे आएंगी, ठीक है। सो ये मेरा एक छोटा सा एडवाइस था आप लोगों के लिए। Then हम देखते हैं आर्यभट्टा कॉलेज। आर्यभट्टा की फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट में मैंने आपको बहुत अच्छे से क्लियरली समझाया था कि आपको कैसे pdf मिलेगा, आपको कैसे नाम देखना है, बट फिर भी मैं आपको दोबारा से बता देती हूँ। And thank you so much, आप लोगों का इतना अच्छा रिस्पॉन्स आया था उस वीडियो के ऊपर। I think अभी तक की may be highest growing video थी वो मेरी इन अ वन डे, ठीक है। सो, इसलिए आप लोगों का बहुत बहुत thank you उसके लिए। और मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मैंने वो जस्ट एक नॉर्मली वीडियो बनाई थी because मेरे जस्ट माइंड में कुछ आया था कि हो सकता है इस टाइप का कन्फ्यूजन किसी को हो, तो मैंने जस्ट अपलोड कर दी थी। मेरा कोई मकसद नहीं था ऐसा कि you know ये कोई पीक पे चल रही है, ट्रेंड पे चल रही है। सो, उस पर इतना ज़्यादा प्यार देने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। सो, अब देखते हैं कि किस तरीके से कट ऑफ देखनी है। सो, मैं आपको फर्स्ट कॉलेज के माध्यम से दिखाती हूँ, एग्जाम्पल देखिए, ठीक है। यहाँ पे लिखा है आर्यभट्टा कॉलेज, ठीक है, आर्यभट्टा कॉलेज लिखा हुआ है। उसके आगे जो है आपकी ये कैटेगरीज आ गई, ठीक है। कैटेगरीज आने के बाद ये जो लिखी है ये आपकी परसेंटेज लिखी है पर्टिकुलर कोर्स के अंदर, यानी कि आर्यभट्टा कॉलेज में अगर आपको ओ बी सी की देखनी है तो आप सत्तानवे को देखोगे, सॉरी सत्तानवे जनरल की लिखी है, चौरानवे को देखोगे, यहाँ पे चौरानवे को देखोगे। अगर आपको एस सी की देखनी है तो आपको अठासी को देखोगे, आपको एस टी की देखनी है तो चौरासी पॉइंट पाँच ज़ीरो को देखोगे, ठीक है। यानी कि इसका मतलब ये है कि अगर आप जनरल के हो तो आप चौरासी या अठासी पे नहीं ले सकते हो, आप सिर्फ उसी के अकॉर्डिंग ले सकते हो जो आपकी कैटेगरी में लिखी है, ठीक है। और अगर आप ओ बी सी के तो आपको ओ बी सी की कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो है आपके मार्क्स होने चाहिए। इससे ज़्यादा होगा तो चलेगा, लेकिन इससे कम होगा तो नहीं चलेगा, ठीक है। तो काफ़ी से बच्चों को कन्फ्यूजन थी कि नाम आएगा कैसे आएगा, तो नाम नहीं आता है कट ऑफ में। आप जो भी आपका रिजल्ट होगा ट्वेल्थ का, उसमें आपको बेस्ट फोर आपके मार्क्स निकालने, यानी कि बेस्ट फोर सब्जेक्ट के जो आपको मार्क्स कैलकुलेट करने हैं, जिसमें आपकी वन लैंग्वेज कंपलसरी होनी चाहिए, या तो वो इंग्लिश होनी चाहिए या तो वो हिंदी होनी चाहिए, ठीक है। तो उन चारों को मिला के जो भी आपका परसेंटेज बनेगा आप उसको इस वाले परसेंटेज से जो है कंपेयर करोगे और देखोगे कि आपका परसेंटेज सेम या फिर उससे अबव कौन से कॉलेज में लाई कर रहा है, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ओ बी सी की लिखी हुई है, यहाँ पे नाइन्टी फोर, ठीक है। ओ बी सी की यहाँ पे जो है नाइन्टी फोर लिखी हुई है। That means कि अगर जो है आपका अब जो परसेंटेज है या तो वो नाइन्टी फोर होना चाहिए या फिर ninety five, ninety six, ninety seven, that means उससे अबव होना चाहिए। सो, ये थी बात कि आपको कट ऑफ कैसे देखना है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, इसमें और क्या क्या चीज़ें दे रखी हैं। ये जो आगे डिफरेंट डिफरेंट परसेंटेज लिखी हैं ये कोर्स के अकॉर्डिंग लिखी हैं। आप जब उसको ऊपर करोगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा डिफरेंट कोर्सेज के कॉलम, है ना। तो आपको पर्टिकुलरली उसी कोर्स के अंदर जो है नीचे आपकी जो भी आपका परसेंटेज है उसको चेक करना है, ठीक है। और अगर आपको इनके स्पेशल रिमार्क पढ़ने हैं, जैसे कि मैंने आपको आर्यभट्ट वाले कॉलेज के वीडियो में बताया था कि स्पेशल रिमार्क क्या होते हैं। स्पेशल रिमार्क ये होते हैं कि कुछ कॉलेजेस जो होते हैं किसी टाइप की कोई छूट देते हैं किसी चीज़ को बढ़ावा देने के लिए। जैसे कि जो मैंने आपको आर्यभट्ट कॉलेज करवाया था तो उसके फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट में जो है रिमार्क लिखा हुआ था कि वन परसेंट की कंसेशन मिलेंगी फीमेल कैंडिडेट को। सो, वो जो रिमार्क्स होते हैं वो आपको यहाँ पर नज़र नहीं आएंगे, उनके लिए जो है आपको पर्टिकुलर कॉलेज की वेबसाइट पर जाके चेक करना पड़ेगा। सो, मेरी सजेशन आपको यही रहेगा कि एक बार आप इस लिस्ट में जो है आपके जो भी फेवरेबल कॉलेज है जहाँ पे भी आपका परसेंटेज लाई कर रहा है आप उनको एक बार सेलेक्ट करके लिस्ट बना लो, ठीक है। लिस्ट बनाने के बाद पर्टिकुलरली उस कॉलेज की वेबसाइट पर जाओ और हर कॉलेज की अपनी वेबसाइट पर उनकी खुद की जो है कट ऑफ लिस्ट उन्होंने अपलोड कर रखी होगी, जो मैं आपको ऑलरेडी प्रीवियस प्रीवियस वीडियो में बता चुकी हूँ कि आपको कैसे निकालनी है। तो नहीं देखी तो जाके ज़रूर वॉच कर लेना कि आपको कैसे pdf निकालना है कॉलेज की वेबसाइट से। एंड then उसमें जो है आप रिमार्क चेक कर लेना, स्पेशली फीमेल कैंडिडेट्स, because कई सारे कॉलेज जो हैं वन परसेंट का आपको कंसेशन देते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई सारी बात कट ऑफ लिस्ट की। अब बात आती है एडमिशन की। एडमिशन कैसे लेना है, तो काफ़ी सारे बच्चों को कन्फ्यूजन था कि मैम हमने देख लिया है, अब नाम भी देख लिया है, पता चल गया है कि हम हम किस किस कॉलेज के कट ऑफ को मीट कर रहे हैं, तो अब हमें क्या करना है। सो, आपको जस्ट सिंपल सी एक चीज़ करनी है। और इस बार जो है एडमिशन लेने का प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, because जब हमने लिया था हमारे टाइम पर तो कोरोना नहीं था। सो, हमें जो है काफ़ी लंबी लंबी लाइंस में लगकर जो है एडमिशन लेना पड़ा था। I remember कि मेरे को चार घंटे जो है मेरे कॉलेज की लाइन में लगना पड़ा था। सो, मैंने सो इस बार जो है एक कोरोना से एक छोटा सा फ़ायदा तो फ़ायदा तो नहीं बट हाँ ठीक है, आप लोगों के लिए तो फ़ायदा ही है, ठीक है। तो एक छोटा सा फ़ायदा होगा कि आप लोगों को जो है लंबी कतारों में नहीं लगना है, आप लोगों को घर से एडमिशन मिल जाएगा। सो, आपको कैसे अप्लाई करना है, आपको जस्ट जाना है अपने यूजी के पोर्टल पर, ठीक है। आपने एक जो एडमिशन के टाइम पे रजिस्ट्रेशन आईडी बनाई होगी, पासवर्ड बनाया होगा, ठीक है। आपको जो सिंपली जो है आईडी को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करते ही आपको वहाँ पे अप्लाई का बटन दिख जाएगा, अप्लाई न्यू, ठीक है। That much easy, इतना ईजी है कि जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा होगा उसका स्टेटस आपको जहाँ दिखाई देता है वहीं पे आपको अप्लाई now का बटन मिल जाएगा। और अप्लाई now पे क्लिक करते ही आपको जो जो चीज़ वो मांगेगा बस आपको वो जो है अपलोड करती जानी है और then जो है आपको एडमिशन लिस्ट में बाद में नाम चेक कर लेना है, ठीक है। बस इतना सा आपको करना है, बहुत ईजी इस बार एडमिशन लेना। सो, लेकिन आप जो है प्लीज़ याद रखना, जो भी मैंने आपको शेड्यूल में डेट्स बताई थी सिर्फ उन्हीं डेट्स तक जो है आपका एडमिशन वैलिड होगा।
Because ऐसा नहीं कि जब तक थर्ड कट ऑफ लिस्ट आएगी आप तब तक एडमिशन ही ले रहे हो, ऐसा नहीं है। Because date जो है उससे पहले बंद हो जाती है एडमिशन लेने की सेकंड कट ऑफ के अंडर। सो अभी भी आपने आपने मेरी अगर शेड्यूल वाली वीडियो नहीं देखी जाके ज़रूर वॉच करना। उसमें मैंने हर एक लिस्ट का शेड्यूल बताया है कि कौन सी लिस्ट किस दिन आएगी, किसका एडमिशन कब शुरू होगा, किसका एडमिशन कब बंद होगा, कब तक जो है आप अपनी एडमिशन की फ़ी पेमेंट कर सकते हो। सारी की सारी चीज़ें मैंने उसमें आपको अच्छे से बताई हैं। आप चाहोगे तो ऊपर आई बटन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है, वहाँ से भी क्लिक करके देख सकते हो। एंड thanks for watching. आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, because ये जो pdf है ये काफ़ी लंबा है, मैं एक एक कॉलेज का आपको रीड आउट करके नहीं दिखा सकती हूँ। सो इसका जो pdf है आपको Telegram पे मिल जाएगा, वहाँ पर मैं उसको अपलोड कर दूँगी वीडियो अपलोड करने के बाद, ठीक है। सो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना। सो तब तक के लिए ऑल the best, bye.